नमस्ते, आज हम बनाएंगे करेले का सबजी, इसके लिए हमने करेले को इस तरह से कट कर लिया है, टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, कूटी भी लसुन, सबसे पहले कराए में डालेंगे तेल, तेल गरम होते ही, हम इसमें डाल देंगे पाच फूरन, इसके बाद, प्याज, लस हरी मिर्च, इसे डाल कर अच्छे से इसे फ्राइ कर लेंगे, प्याज, लसुन, हरी मिर्च हमारा पक चुका है, इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं करेला, और एक से दू मिनित तक हम इसे पकाएंगे, अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर, हल्दी, नमक स्वाद नुसार, और इसे अच्छे से मिक्स करके, इसके बाद इसे हम ढखकन लगाकर एक मिनित तक पकाएंगे, एक मिनित के बाद हम इसे चेक कर लेते हैं, टमाटर और करेला हमारा लगभग पक चुका है, अब हम बिना ढखकन की ही, इसे चलाते हुए लू फ्लेम में पकाएंगे, तो करेला और टमाटर हमारा पक चुका है, तो रेडी है करेली की सबजी, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लेज से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमिन कीजिए और मेरे चैनल को सस्क्राइब भी कीजिए,